क्या कभी आपकी ऑडियो किसी ने बिना आपके अनुमति के रिकॉर्ड की है? अगर ऐसा हुआ है तो अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये तो सरासर आपकी निजता का हनन है। पर अब घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जी हाँ, 11 मई से गूगल हर फोन से ऐसी सुविधा छीन लेगा और आप बिना संकोच किए ही किसी से मोबाइल पर बात कर सकेंगे। गूगल ने प्ले स्टोर के प्राइवेसी में थोड़ा फेरबदल किया है। हालांकि एंड्रॉयड 11 में ये सुविधा पहले से दी जा चुकी है, लेकिन अब इन मामलों में गूगल ने कड़ा एक्शन लेने का फैसला किया है। जल्द ही गूगल प्ले स्टोर से ऐसे सभी एप्लीकेशन को हटा दिए जाएंगे जो कॉल रिकॉर्डिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। गूगल ने ऐसा फैसला क्यों लिया है और क्या बदलाव आएंगे 11 मई से, हम आपको बताते हैं आगे के रिपोर्ट में। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। क्या आप भी किसी को कॉल करते समय कॉल रिकॉर्ड करते हैं या फिर किसी से बात करते समय आपको ये डर लगता है कि कहीं सामने वाला आपकी कॉल को रिकॉर्ड तो नहीं कर रहा? अगर ऐसा है तो आज का ये खबर आपके लिए है। जी हाँ, एंड्रॉयड पर सिक्योरिटी और प्राइवेसी को बढ़ाने के लिए गूगल कड़े कदम उठा रहा है। गूगल ने अपने डेवलपर पॉलिसीज को अपडेट किया है, जिसकी वजह से अब ये सारे बदलाव होने वाले हैं। इसमें रिमोट कॉल ऑडियो रिकॉर्डिंग को रोकने के लिए एंड्रॉयड की एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स शामिल हैं। बता दें, गूगल ने third party call recording Android apps को रोकने के लिए एक बड़ा कदम उठाया है, जिसके तहत गूगल कल से यानी कि 11 मई से गूगल प्ले स्टोर से सभी कॉल रिकॉर्डिंग ऐप्स को बैन कर देगा, जिसके बाद एंड्रॉयड के सभी कॉल रिकॉर्डिंग ऐप्स काम करना बंद कर देंगे। इसलिए अगर आप अपने फोन पर वॉइस कॉल रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आपको अपने स्मार्टफोन के नेटिव कॉल रिकॉर्डिंग फीचर पर ही निर्भर रहना पड़ेगा। अगर आपके स्मार्टफोन में built in call recording feature नहीं है तो आप 11 मई के बाद कॉल रिकॉर्ड नहीं कर पाएंगे। ऐसे में आपको हम बता दें, ट्रू कॉलर भारत में सबसे ज्यादा इस्तेमाल करने वाला डायलर ऐप में से एक है, जिसका इस्तेमाल कई यूजर वॉइस कॉल रिकॉर्ड करने के लिए भी किया करते हैं। कॉल रिकॉर्डिंग भारत में ट्रू कॉलर ऐप की सबसे लोकप्रिय विशेषताओं में से एक है, लेकिन अब ट्रू कॉलर ने भी ये पुष्टि किया है कि 11 मई से दुनिया भर में फोन कॉल रिकॉर्ड करने पर प्रतिबंध लग जाएगा। कंपनी इसके बारे में पहले ही बता चुकी है कि लोगों के सिक्योरिटी की वजह से कॉल रिकॉर्डिंग ऐप्स को बंद किया जा रहा है। कॉल रिकॉर्डिंग ऐप्स कई सारे परमिशन लेते हैं, जिनका कई डेवलपर्स गलत फायदा उठाते हैं। इसके अलावा कॉल रिकॉर्डिंग ऐप्स को लेकर अलग-अलग देश में कानून भी अलग-अलग बनाए गए हैं और अब गूगल की नई पॉलिसी से कॉल रिकॉर्डिंग ऐप्स कल से पूरी तरह से बंद हो जाएंगे। इस पॉलिसी की वजह से ट्रू कॉलर ने भी कंफर्म किया है कि अब ट्रू कॉलर से भी कॉल रिकॉर्डिंग नहीं की जा सकेगी, लेकिन जिन फोन में पहले से कॉल रिकॉर्डिंग का फंक्शन दिया गया है वो नहीं बदलेंगे। पहले की तरह आप अभी भी फोन में दिए गए रिकॉर्डिंग सिस्टम को एक्सेस कर उसका इस्तेमाल कर सकेंगे। यानी कि अगर आपके फोन में इनबिल्ट कॉल रिकॉर्डिंग ऐप दिया गया है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। दिक्कत उन लोगों को आएगी जिनके फोन में इनबिल्ट कॉल रिकॉर्डिंग ऐप्स नहीं है और वो किसी third party call recording app के जरिए दूसरे के कॉल को रिकॉर्ड करते हैं। बता दें, सैमसंग, वीवो, रियलमी और दूसरी कंपनियों के ज्यादातर phones inbuilt call recording feature के साथ आते हैं, इसीलिए ऐसे फोन रखने वालों को कोई भी परेशानी या बदलाव का सामना नहीं करना है। नई पॉलिसी से पहले भी कंपनी ऐसे प्रयास कर चुकी है। कंपनी ने एंड्रॉयड 10 में कॉल रिकॉर्डिंग को डिफॉल्ट कर रखा था। इस रिस्ट्रिक्शन को हटाने के लिए ऐप्स ने एक्सेसिबिलिटी एपीआई का यूज करके कॉल रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया था। अब गूगल की नई पॉलिसी के बाद ये संभव नहीं होगा। गूगल का कहना है कि वो ऐसा अपने यूजरों की प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए कर रहा है। ऐसे में अब आप इन नए बदलाव को लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं कि किस तरीके से आप जो लोग कॉल रिकॉर्ड करते हैं और वो भी बिना परमिशन के, उन लोगों के बारे में क्या करना चाहते हैं और अब किस तरीके से आपको ये जो गूगल के द्वारा प्राइवेसी को लेकर नया बदलाव किया जा रहा है उस पर क्या कुछ अपनी राय रखना चाहते हैं, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और सच, साथ ही साथ आप हमारे वीडियो को लाइक करें और साझा भी करें ताकि लोगों को भी पता चल सके कि किस तरीके से गूगल नया बदलाव कल से यानी कि 11 मई से करने जा रहा है। तो इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहे जनता जंक्शन। धन्यवाद।